जैसे ही हम लोग मार्केट में जाते हैं कोई भी पोड़ट क्योटू का लेंगे तो हम लोग उसको क्या कर सकते हैं पेर करने का जैसे कि डेक्स्टॉप कंप्यूटर मैं अभी बताऊंगा कि जैंपे ओयम ओयम कोड कैसे जनरेट करता है और सेलर कैसे फिट करेगा देखो मैं अभी टॉपिक्स में क्या क्या कवर करेंगे मैं आपको पहले वह क्लियर कर देता हूं बीच में नहीं बोलना है यह रिक्वेस्ट है लोगों से हम यहां पे आपको जैसे जैंपे ओयम कहां दिखता है जो ओयम है उनको कहां पे आपको दिखना है दिखाए देगा जेम पे OEM code कैसे generate करता है seller वो OEM code कहां डालेगा और OEM code डालने के बाद उसको वो क्या करना पड़ेगा यह पूरा का पूरा procedure आपको मैं बताऊंगा मतलब code generate करने से लेके seller में code डालने से लेके authorize करने तक मतलब OEM reseller को कैसे authorize करता है जैसे मैंने Q2 category का एक product ले लिया है ले लिया यहां पे कोई भी Q2 category का ले लो किसी कभी सबके लिए rule सेम है कोई भी Q2 category का ले लेंगे जो Q2 category में है उसका सबका rule सेम है Q2 category का rules क्या है Q2 category का rules हमें यह बताता है कि हम without authorization कोई भी product sale नहीं कर सकते यह Q2 category हमें बताता है तो जैसे desktop computer Q2 में है मैं HP के product पे उपर click करता हूँ यहाँ पर sell this item का option सी गायव है मैं login भी हूँ sell this item नहीं आ रहा है क्यों नहीं आ रहा है क्योंकि मुझे desktop computer के category में HP ने मुझे authorization नहीं दिया है इसलिए नहीं आ रहा है तो जदी आपको authorization मिलता है तो input कहा करेंगे input आपको करना है my account में जाके seller panel reseller panel यहाँ पर आपको करना है अब मेरे पास किसका किसका ले है laptop notebook में answer का मेरे पास है ना authorization authorized क्या हुआ laptop notebook का बाकि अलग-अलग category का भी है यह सब category में यह brand का है तो आपको category के साथ brand का भी नाम याद रखना पुड़ेगा तो मेरे पास किसका है laptop notebook में answer का है तो market में जाते हैं हम लोग और अब लैप्टॉप नेडबुक लैप्टॉप नोड़बुक का category ले तो लैप्टॉप नोड़बुक अब मैं answer का कोई भी पॉड़ट बेश सकता हूँ अब डेल का एक देख ले तो डेल में देखो मुझे कोई भी पॉड़ट में आएगा जितने भी पॉड़ट एसर के कोई भी पॉड़ट लेते हैं क्योंकि इसका authorization मेरे पास है सिर्फ एसी कैटिगरी का desktop कैटिगरी में फिर नहीं मिलेगा क्योंकि desktop का authorization मेरे पास नहीं है दूसरा पॉड़ट ले लो एसर में यह वाला ले लो इसमें भी आएगा और हम इसको पेर भी कर सकते यहां तक क्लियर है कोई डाउट से कोई डाउट से क्लियर है क्लियर है ठीक है सर नेक्स्ट टॉपिक हम बोलिए सर कि अधार यह सरी इतना और सास्ता कैसे दिखा रहे है। मार्केट बहल हम जिस टॉपिक में बात कर रहे हैं उस पर बात है कि अगर यहां टक यहां टक तक है है नहीं क्लियर हो गया है है चलिए अब आगे चलते हैं आभ आपको मतलब यहां से क्लियरली पता चल गया कि आपको जो यह बेचना है क्यूटू का पोड़क्ट तो ऑथ्राइजेशन होना चाहिए यह ऑथ्राइजेशन मिलेगा कहां से यह ऑथ्राइजेशन देगा ओ यह तो जिस कैटिगरी में जो ओ यह मैं वहां पर उसको उसका वह तो मैं अभी ऑथ्राइजेशन इसू करना दिखाता हूं और यह अभी नहीं हुआ है सर मेरा फिक है तो फिर मेरे एकाउंट में लिखाता हूं ठीक है यहां पर जाते हैं हम लोग सेलर पैनल और देखो मुझे यहां पर ओई-एम पैनल लजर आ रहा है आ किस किस कारिगरी को यह हूं तो मैं हूं यह सात कैटिगरी में में ओया में अब मुझे बतां किस कैटिगरी के लिए ऑल्टराइजीशन करना एगा सेवन प्लास्टर पारइस प्लास्टर ओप पैरिष किषी को चाहिए इसका मझे आपके चेट बॉक्स में मुझे फटा फट डाली है पूंपे दिए इस प्लास्टर और पैरी में मुझे यह हो गया कैटेगरी इस कैटेगरी में मुझे ओईयम यह ओईयम का आईडी है ओईयम में इस कितने काइटिगरी में मैं मैंनिफेक्चरर हूं तो मैं कोड कैसे इसू करूंगा मैंनेज रिशेलर ठीक है यहाँ पर करेंगे देखो मैंने जहां-जहां कोड इसू किया है एड और रो अब यहाँ पर हम लोग और दाल देता है जिम 245 मिनिममम एट करेक्टर का भी बोल रहा है करो जिम 00245 यह सर को मैंने ऑफ्राइजेशन कोड इसू कर दिया ऑफ्राइजेशन एजन्सी जोदे नाम डालना है तो डाल सकते हैं नहीं तहां नहीं कर देखोंग डेट कोई भी डेट डाल देते हैं चलता र आम ने इसू कर दिया एक जिप चेलो नोट इस ब्राइंड के लिए किस क्या क्लाइड प्लास्टर वेंड ले बैंडेज वर्ज़ण 2 अब सर के आइडी पे जाते जिनको अउथराइशन में मार्केट में जाते पहले और पहले आपको दिखाता हूं Plaster of Paris कि वेंडेज वर्जन टू इस category के लिए मैंने को ब्रांड के लिए कि दख्ष के लिए तो दख्ष के दो पौड़क्त थे तो पुल गया अब कोई भी पौड़क्त को क्लिक करते हैं यह वाला पौड़क्त को लेते हैं यह वाला कोई भी तरस्वाइं इसमें देखो सेल्डिस आइटम आ रहा है नहीं कि इसका अभी तक नहीं डाला यह यह अभी डाल देते हैं मैं आपको बार बार निकालता रहूंगा जब तक आप अपने नाम से नहीं आएंगे देखो यहां माई अकाउंड में गए सेलर पैनल री सेलर पैनल यहां पर कैटेगरी क्या था प्लस्टर आप परिश वेंडेज वर्जिन टू कोन से ब्रैंड का उफ्राइशन था मेरे पास लग्श्व दक्च का हम लोग ने कोड क्या डाला था यह डाला था इसको करते हैं रिक्वेस्ट अब देखो अथ्राइशन कोड सक्सेस्पुली वैलिडेट इट पैंडिंग फॉर यह अभी नया अपडेट आया इस्टेटस में क्या रहा है पैंडिंग पहले क्या था सिर्फ कोड लग हम पहले के अकोडिंग लिए हम अब इसको बेश सकते हैं पर अभी यहां पर सेल्ट यहां पर मिलेगा सेलर इसने ऑफ्राइशन कोडकर आर्मी इस पोड़ियर बोलके सरका कंपणी का नाम है यहां इसका नाम दीखना चालो गया हम को इसको बैलेट करना पड़ेगा क्लिक करके इसको यह कि हम लोग वैलिडेट करते हैं अब यह सक्षेसफूली अब यह जाते हैं फिर से रिसेलर वाले अब यहां पर देख ऑप यह धे इसको अप्रूबल दे दिया OEM से अब यह अप्रूबल दिखेड़ा हूँ ऑफ्राइज बोल के आ गया अब इस पोड़ेट को देखे इसमें सेल डिस आइटम नहीं था अब देखो सेल डिस आइटम आ जाएगा लॉग इन चला गया है अगया सेल डिस आइटम समझ में आया क्यों टू करते हैं अब इसको हम सेल डिस आइटम करके इस पोड़ेट को पेयर कर सकते हैं देखो में पेयर करके बिखाता हूं सर के आड़ी में और आपके बेचना है सर आपका कोई लोकिशन बताओ पुत्तरप्रदेश पुत्तरपदेश कॉंटिटी ज्यादा ज्यादा डाल देता हूं बात में आप एडिट कर सकते हैं ना इस आवासर सहीचे नहीं आरे शेवन पॉसेड रिवीव टंसन कंडिशन प्लोज एक्सेप और कप्चा जैसे हम लोगोंने अभी तक किया था हो गया अब यह यहां से निकल गया और यहां पॉब्लिस्ट वागया रखेश हो गया पॉब्लिस्ट यह है क्यू टू कैटिगरी का रूम रूम करो ना सब्सक्राइब करो ना सब्सक्राइब करो ना सब्सक्राइब करोगे लेकिन यह बार-बार तुम्हें मैं आपको सिर्फ बता देता हूं माइकाउंट में जाएगा जिस काटिगरी में ओई है अब सेलर पैनल में यहां पर ओएएगा जदि मैं ओई हूं तो तो मैं ओई किस किस काटिगरी का हूं यहां दिखिया मुझे किसी भी काटिगरी का जोड़े और सब्सक्राइब करना है यहां पर पूरा प्रोसेस बताया आपको कुछ करना है आपको यहम से कोड मांगना है वह आपको कोड देखेंगे आपको सिर्फ और सिर्फ सेलर पैनल में डालना है आपका कोड कोलना है यहां जाना है यहां पर आपको मिलेगा सेलर पैनल री सेलर पैनल यहां पर आपको किस काटिगरी में मालनो मुझे लैप्टॉप में लेप्टॉप नोडबुक में दिया मुझे एच्पी ने दिया कोड क्या दिया यह कोड मुझे दे दिया अब जदी कोड सही है यहां रिक्वेश्ट करने के बाद वैलीड आजाएगा और यहां रिक्वेस्टेड को चला जाएगा फिर से आपको यहम को बोलना है कि हमारा सब्सक्राइज बोलके आ जाएगा फिर आप लैप्टॉप में का कोई भी पॉड़क्ट बेच पाएंगे लिए नहीं अभी भी नहीं हुआ क्लिए आपका काम है पहले आपके पास सब्सक्राइजेशन सब्सक्राइजेशन के लिए उनको करसके हैं उनके उफिस में जाके मिल सकते हैं लाइज डिश्ट्राइजेशन कोड यू करेगा उइम के बाफ जाना है लेना पड़ेगा पोई स्टीचे करेंगे और को मिलेगा जैसे आप नहीं कर सकते तो आपको नहीं मिलेगा पर आपको जोड़ी बेचना है तो यहां तो अफ्राइजिजिशन लेना पड़ेगा तरोर कोई है कोई जिसके पास हो जो आपके पास है और सुराइजिशन है तो हमें दोस्त ले सकते हूँ या दूसरी के पास